दोस्तों मोटोरोला ने तीसरा फोन लॉन्च कर दिया है। दो महीने इस साल के खत्म नहीं हुए, ऑलरेडी तीसरा फोन आ गया है, वो भी दस हजार के नीचे, वो भी बजट सीरीज में। जो भी तीन फोन लॉन्च किए सभी बजट सीरीज के, और ये जो है ये एंट्री लेवल का उनका है मोटोरोला जी जीरो फोर। जी हाँ, पहले जो ई थर्टीन था, ई सीरीज थी उनकी बजट सीरीज की, वो शायद वो फेज आउट कर रहे हैं एंड उसके जगह पे मैं कहूंगा उसका सक्सेसर है जी ओ फोर। अब मैं ई सीरीज के बारे में बात करूं तो बहुत सस्ता तो था, लेकिन बहुत सारी चीजें नहीं थी उसमें, बट जी सीरीज में आने के बाद बहुत सारी चीजें उसके अंदर आ गई है। सब कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, लेकिन उसके पहले सब्सक्राइब करना मत भूलिए। पहले बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिए। प्राइस के बारे में बात करते हैं दोस्तों, इसका जो बेस वेरिएंट है सात हजार के नीचे आता है, सिक्स ट्रिपल नाइन में आता है, और अगर आप एक्सचेंज वगैरह करोगे तो साढ़े सात सौ और ऑफ है, तो सिक्स टू फोर नाइन ऐसी सवा छह हजार रुपए इसकी प्राइस हो जाती है अगर आप एक्सचेंज करते हो तो फॉर बेस वेरिएंट। उस हिसाब से इस फोन के पास देखने वाले हैं। सोचिए सवा छह हजार में phone, under seven thousand, not bad. All right, ninety hertz का डिस्प्ले आता है with high brightness mode. All right, sixteen megapixel का ए आई पावर्ड कैमरा है। ओके, सब कुछ देखने वाले हैं। Okay, phone you know feel जो है ना, फोन बात करेंगे उसके बारे में बात करेंगे क्विकली। बॉक्स के अंदर क्या है और देख लेते हैं। डॉक्यूमेंटेशन जो शायद ही कोई पढ़ता है, छोटा सा, बहुत ही छोटा दस वॉट का अडेप्टर आता है। वैसे फोन जो है वो पंद्रह वॉट को सपोर्ट करता है, बट अडेप्टर आपको दस वॉट का मिलता है। The humble SIM card tool, U S B type A to type C cable. Yes, so that's about it. चलिए ये सब रखते हैं साइड में, अब देखते हैं फोन के पास। केस को भी निकालते हैं। वैसे ये एक ही फोन आता है जो केस के साथ आता है बॉक्स के अंदर। लुक एट this, मैंने कहा ना, वैसे हमने ऑफिस में भी हमारे लोगों से पूछा कि ये कितने का फोन होगा, तो कोई बारह हजार कह रहा है, कोई पंद्रह हजार कह रहा है। So it definitely punches above its weight. P M M A material है पीछे की तरफ। इसमें कलर्स भी बहुत सारे आते हैं। Let me show you some vibrant lovely colours. इसमें एक ब्लैक भी है, बट ये जो है ये कलर्स है। ये जो है orange, I love this orange, looks really nice. चलिए वेट वेट करते हैं। लाइट है, सीरियसली लाइट, पतला भी है, फ्लैट साइड्स है, मॉडर्न फोन दिखता है for sure. Look at this, one seventy नहीं यार, वन सेवेंटी ग्राम, बहुत ही लाइट लग रहा है हाथ में। one seventy grams, let's see, I might be wrong, one seventy eight point nine grams. जी हाँ, थोड़ा कम मैंने कहा, बट हल्का लगता है, बहुत ही ज्यादा हल्का है। वैसे पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन भी आता है दोस्तों, तो गिरा के देखते हैं। वन टू एंड साइड से गिर गया इस टाइम, तो वो मैं जोर से गिरा रहा हूं क्योंकि हाइट ज्यादा नहीं है, तो थोड़ा गिरा के देखते हैं। नहीं दोस्तों, एब्सोल्युटली नथिंग। ओवरऑल दोस्तों अच्छी बिल्ड क्वालिटी का है। वैसे दोस्तों पोर्ट्स एंड बटन्स के बारे में बात करूं तो नीचे speaker grill, U S B type C, microphone आता है, लेफ्ट हैंड साइड में सिम कार्ड ट्रे है, ऊपर थ्री पॉइंट फाइव जैक है, डॉल्बी एटमॉस की बैजिंग आती है, तो स्पीकर्स और डॉल्बी एटमॉस ट्यून। ऊपर की तरफ आता है volume rocker right hand side में, and then power on off है जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। सो पहले ई थर्टीन में एफ पी एस वगैरह नहीं था, अब वो आ गया, वो भी side mounted, so that is definitely good. And ये जो इसके फ्रेम्स है ना दोस्तों, वो भी कलर कोऑर्डिनेटेड है, so it looks very premium. Look at this, nice, good work on design definitely मैं कहूंगा। वैसे दोस्तों इनमें से आपको कौन सा कलर सबसे ज्यादा अच्छा लगा जरूर बताइएगा। Tell me which one did you like, green, blue, Orange? Do let me know. वैसे बहुत सारी अच्छी चीजें हो गई इसमें, कुछ कुछ मुझे अच्छा नहीं लगा है, वो भी मैं आगे बताने वाला हूँ, ध्यान से देखिए, एंड तक देखिए। बट उसके पहले सिम कार्ड ट्रे देख लेते हैं quickly. S D card slot आता है इसके अंदर, सो that is there. वैसे I P fifty to का सर्टिफिकेशन है, गैस्केट वगैरह आता है, so that is again nice. Let's start the phone. अगर डिस्प्ले के बारे में बात करूं दोस्तों तो डिस्प्ले सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का H D plus ninety hertz display आता है, five thirty seven nits brightness है, जो अगेन इस प्राइस रेंज में मैं कहूंगा डिसेंट है। High brightness mode, so bright display भी आता है, बट याद रखिए I P S L C D display है। अगर मैं व्यूइंग एंगल्स के बारे में बात करूं, डिसेंट है, ठीक ठाक है, ऐसे कहूं एवरेज। बेजल्स इस प्राइस रेंज में again quite thin on the sides, chin average size की कहूंगा, पंच होल है। सो डिस्प्ले जो है दोस्तों that looks modern as well. जैसे मैंने कहा दिखने में तो ये लगता है कि ज्यादा महंगा फोन है। अब दोस्तों क्विकली specifications के बारे में बात कर लेते हैं। ये आता है Unisoc T six zero six इस प्रोसेसर के ऊपर, ये ट्राइड एंड टेस्टेड प्रोसेसर है दोस्तों। बहुत सारे जो फोन्स है दस हजार के नीचे वो इसी प्रोसेसर पे आते हैं। बट मैं एक बात कहता हूं, अगर ये प्रोसेसर आपको लेना है जिसका अंतुतु स्कोर दो लाख साठ हजार के करीब आता है, phone should not be beyond seven seven and half thousand, और ये जो है ये अंडर सेवन थाउजेंड है, सो डिसेंट है for four G B sixty four G B version. इसमें eight one twenty eight variant भी आता है जो डेढ़ हजार से ज्यादा है। U F S two point two storage type है, that is good. L P D D R four X RAM type है। चार्जिंग के बारे में बात करूं तो फोन पंद्रह वाट को सपोर्ट करता है, लेकिन टेन what का अडाप्टर आपको इनसाइड the box मिलता है। और एक चीज दोस्तों, ये जो फोन है शायद ही एक फोन होगा, अभी तक पहला ही फोन है जो इस प्राइस रेंज में सात हजार के नीचे जो आउट ऑफ the box आपको Android fourteen देता है। Yes, it has got Android fourteen. दो साल के सिक्योरिटी अपडेट्स उन्होंने कहे, मेजर अपडेट्स के बारे में कुछ नहीं बताया। अगर ओ एस के बारे में बात करूं तो रिकमेंडेशंस हैं, अगेन बजट सीरीज में you expect third party apps वगैरह जो आप अनइंस्टॉल कर पाओगे, but they are definitely there. Recommendations वगैरह आते हैं। आप परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं तो लो टू मीडियम सेटिंग्स पे फोर्टी एफ पी एस पे आप गेमिंग वगैरह कर पाओगे, बी जी एम आई वगैरह खेलना है, थोड़ी देर खेलना है आप आराम से खेल पाओगे। सस्टेन बहुत देर तक खेलना है तो F P S definitely thirty F P S तक ड्रॉप हो जाता है, but yeah decent, you can play on this, वो भी हैवी गेम्स। वैसे वर्चुअल रैम रैम बूस्ट कहता है मोटोरोला उसे, वो भी मिलता है। अगर फोर जी बी वेरिएंट लिया तो फोर जी बी एक्स्ट्रा रैम मिलती है, एट जी बी लिया तो eight G B extra virtual RAM मिलती है। वैसे गेमिंग में एक चीज़ मैंने महसूस की, जायरोस्कोप नहीं है दोस्तों इसके अंदर। ठीक है, I am saying होता तो अच्छा होता, बट सेंसर्स में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फेस अनलॉक है, जायरोस्कोप नहीं है। कनेक्टिविटी के बारे में and that I think is a strong point, क्योंकि टू बाई टू मीमो मिलता है इसके अंदर, डुअल बैंड वाईफाई है, फोर जी है, फाइव जी का सपोर्ट नहीं है, ऑब्वियसली फोर जी फोन नहीं है, फाइव जी फोन नहीं है, and Bluetooth five point zero का सपोर्ट आता है। ओ एस के फीचर्स के बारे में बात करूं तो moto जेस्चर्स जो है उसका सपोर्ट है, ये देखिए, यस, एंड हैप्टिक फीडबैक वगैरह अच्छा है, you can feel that. वैसे इसमें और एक है, शॉर्टकट के लिए साइड बार मिलता है जहां पे छह ऐप्स वगैरह आप रख सकते हो जो मोस्ट यूज्ड ऐप्स हैं आपके, so that is there. Multimedia के बारे में बात करते हैं, सरप्राइजिंगली मल्टीमीडिया मैं कहूंगा डिसेंट है because of audio, Dolby Atmos supported है, लाउड है, so that is good. And डिस्प्ले डिसेंट है, ब्राइट वगैरह है, तो मल्टीमीडिया में आपको मजा आएगा। अगेन बजट सीरीज का है तो ज्यादा हम एक्सपेक्ट नहीं करते, but it is all good. Camera, let's talk about cameras. जी हाँ, वैसे दो रिंग्स इधर दिखते हैं, वो भी कलर कोऑर्डिनेटेड है, you know it does not have that steel ring, generally वो होता है, but this is colour coordinated, तो दिखने को बहुत अच्छा है। बट इसमें एक ही कैमरा है, नीचे जो है ये एल ई डी फ्लैश लाइट है, ऊपर सोलह मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है प्राइमरी, और आगे पांच मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर मिलता है पंच होल में। जी हाँ, वैसे फाइव मेगापिक्सल वगैरह अभी बहुत पुराना हो गया, प्राइस भी कम है, ठीक है, बट स्टिल ऐसे लग रहा है कि हम दो हज़ार उन्नीस अठारह में चले गए हैं। फीचर्स के बारे में बात करूं तो फीचर्स वगैरह आते हैं, time lapse, video mode, portrait mode, photo mode, night mode भी है इसके अंदर, then वो स्कैन भी कर सकते हो, क्यू आर कोड वगैरह स्कैनर है। तो फीचर्स के मामले में ऑल गुड। हमने बहुत सारे फोटोज वगैरह निकाले हुए हैं दोस्तों, ओरिजिनल क्वालिटी में आप फोटोज देख सकते हो। वीडियोग्राफी के बारे में बात करूं तो F H D one zero eight zero P आप शूट कर पाओगे thirty F P S, that is there. Overall camera के बारे में बात करूं तो अगेन प्राइस रेंज के हिसाब से ठीक ठाक है, एवरेज कैमरा है, म्यूटेड कलर्स वगैरह आते हैं, जैसे मैंने कहा go check out the original quality photos, G drive link. चलिए क्विकली बाकी ये फीचर्स के बारे में बात करते हैं। एफ एम रेडियो आता है इसके अंदर, नोटिफिकेशन लाइट नहीं है, नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन नहीं है, लेकिन डॉल्बी एटमॉस है, I P fifty two certification आता है। So decent phone again in this particular price range. एक बात कहूं, इस प्राइस रेंज में है इसीलिए मैं इसे अच्छा फोन कह रहा हूं, बट अगर हो सके तो आप एट जी बी वेरिएंट लीजिए। Four G B in today's world, मतलब आप एकदम टाइट बजट पे हो then it is okay, otherwise try to go for six और eight G B variant. But again with exchange वगैरह आप कर रहे हो तो six two four nine price के लिए डेफिनेटली मैं कहूंगा G O four is a decent offering. अगर आप अभी फीचर फोन से ग्रेजुएट कर रहे हो, आपका बजट टाइट है या फिर सेकंड फोन आपको चाहिए, definitely you can look at this. चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.